मैं इस वक्त मेरे संगठन को धन्यवाद यश्यश्वी प्रधान मंदरी मोदी जी, अमिद भाईशाद जी को, नंटा जी, हमारे रास्ते इद्धेश जी को, कि मुझे आदिवासी छेत रामदाबाद से इस तोक मैं चार घंटे दूरी पर हूँ, यहां मुझे भेजा गया, जहां भुझपुरिया लोगनी, और मैं आप लोगों को सच बताओं, हर जगा भाजपा का माहौल है, हर जगा मेरे यशश्वी प्रधान मंदरी मोदी जी का माहौल है, डबल इंजन की सरकार, देड़ सो सीटों के साथ गुझरात में आ रही है, मैं अपनी सरकार की कारिशली को, मैं मेरे बोलने से पहले जनता खुद बोल रही है, गुझरात किसी जूट के लॉलिपॉप में, किसी जूट की राजनीती में नहीं फसेगा, गुझरात फ्री में कुछ नहीं चाहता, क् गुजरात फ्री में लेता नहीं यहां का एक एक यहां का अगर आदिवासी व्यक्ति भी है वो भी महनत करता और सब लोग महनत करके जीना जाते हैं तो गुजरात एक अलगी प्रदेश है यहां पर किसी की जूट की राजनिती आतंगवादी को संरक्षन देने वाली राजनि राष्ट का दुस्ति करण करने और राष्ट विरोधी पार्टियों की जगा इस पवित्र गुजरात में कि नहीं है क्योंकि गुजरात जानता है उसके बोट की कीमत और राम मंदिर बनता है उसके बोट की कीमत 378 गुजरात जानता है उसके एक बोट से आज हमारे फाइट ये शेश्वी प्रधान मंद्री मोधी जी, नरिंदर भाई, वुपिंदर भाई और अमिद भाईशा जी के जो जो शक्ती है जो उनका कारिश है लिए उस पर हम लोग जीत रहें झाल